दमद्दमद्दमन निनाद वद्दमर्वयम चकारचंड तांदवं तनो तुरेश्रिवेश्रिम् धगत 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 जवललाट पटपावके किशोरचंद्र रुशेखरे रतिफ प्रतिक्षाम ममा क्योंकि शायद कम लोगों को यहाँ यह मालूम हो कि संस्कृत विश्वकी सबसे विज्ञानिक भाषा है सेंपेट्रोदा यहाँ बैचे हैं वो साक्षी होंगे इस वात के कि जब दुनिया में टॉकिंग कंप्यूटर बनाने की बात चली तो प्रश्ण उठा कि कौनसी भाषा उसके लिए चुनी जाए क्योंकि कंप्यूटर का अपना कोई विवेक नहीं होता जो आप बोलते हैं वही वो लिखता है और जो लिखा जाता दिया जाता है उसी को वो पढ़ता है इसलिए भाषा व्याकरण की दृष्टी से भी वेज्ञानिक होनी चाहिए और धनी की दृष्टी से भी जो बोला जाए वही वो पढ़े आज गर्व से माथा उंचा करके कह सकती हूँ के विश्व की तमाम भाषाओं की समिक्षा करने के बाद जिस भाषा को सर्वता उप्युक्त पाया गया कंप्यूटर के लिए वो संस्कृत है क्योंकि जैसे अंग्रेजी में N-O-9 भी 9 है और K-N-O-W भी 9 है अब अगर आथ कंप्यूटर को बोलें I know this तो तो लिखेगा I-N-O, know this कोई अर्थी नहीं निकलेगा उसका कहीं T silent हो जाता है तो कहीं E silent हो जाता है बोलते हैं, लिखते हैं entrepreneur, बोलते हैं entrepreneur वो विवेक हीं कंप्यूटर कैसे देखेगा इसको लेकिन संस्कृत में जो बोला जाता है वही लिखा जाता है यहां तक की छोटी E और छोटे U की मात्रा की धनियां भी अलग है इती, यदि आपने छोटा बोला तो इती लेकिन दही, बड़ी की मात्रा बोला तो दही तो जो बोलेंगे वो लिखेगा जो लिखेगा वो ही पढ़ेगा लेकिन केबल धनी की बात नहीं मैं संस्कृत की विज्ञानिक्ता के दो उदारण आपको देना चाहूंगी संस्कृत में शब्दों का इतना अपार भंडार है मित्रो कि रचनाकार अपने व्यक्यत्व के अनुसार उसको चुन सकता है एक प्रसंग है रामायर का कि जिस समय भगवान श्रीराम लंकेश पर विजय प्राप्त करने के लिए लंका जाते हैं तो भगवान शंकर की आराधना करते हैं वो स्तुति जिसमें करते हैं वो रामचरित मानस में रुद्राष्ट कम के नाम से समाविष्च किया गया है रुद्राष्ट कम के शब्द हैं लेकिन उसे समय श्री राम पर विजय प्राप्त करने के लिए रावन ने भी आरादना की थी, स्थुति की थी, और उसने अपना स्थोत्र स्वयम रचा था, जो श्रीव तांडव स्थोत्र के नाम से प्रसिद्ध है, शब्द है, यहां बेठे किसी एक पाँच वर्ष के बालक के सामने, यदि मैं केवल ये दोश्रोक रख दूँ और ये कहूं कि बच्चा ये बताओ, इसमें से कौन सा रामणे रचा होगा, और कौन सा राम ने पढ़ा होगा, तो बिना कुछ जाने, वो कहेगा कि डमड़ डमड डमड़ डमड़ ये रामण का श्रोक होगा, क्योंकि शब्द उसके व्यक्तितों से मेल खाते है और नमामी शमीशान निर्वान रूपम राम ने कहा हुआ ये है संस्क्रित की विग्यानिकता एक और उधरन देती हूँ आप हैरान हो जाएंगे संस्क्रित के एक रचना का रहे है दंडी उनका एक नाटक है दश कुमार चरितम जिसमें दस राजकुमारों की कथा है अलग-अलग उसमें एक कथा आती है राजकुमार विश्वृत की प्रसंग है कि वो आखेट के लिए शिकार करने के लिए जंगल में जाता है एक तीर आकर उनके होट पर लगता है और उनका निचला होट कर जाता है मित्रो इस प्रसंग के घटने के बाद कथा अनेक पन्नों में चलती है कितने ही समवाद विशुत बोलता है लेकिन दंडी ने पूरे समवादों में कहीं भी ओश्ठांग का प्रयोग विशुत से नहीं करवाया है ओश्ठांग क्या है? पूरा अलफाबेٹ हिंदी का जो पवर्ग है वो ओश्ठांग है पववव भवव मा पवव भव मा दोनों होट मिला कर बोले जा सकते हैं अगर दोनों होट में से एक होट नहीं है तो आप प नहीं बोल सकते हैं मुझा नहीं बोल सकते ये पवर्ग ओष्ठांग है तो अगर उसका एक होट कट गया तो उसने पवर्ग का उचारण कैसे किया ये कोई भी प्रश्ण कर सकता था रचनाकार से इसलिए अनेक सम्वादों में कहीं भी ओष्ठांग का प्रयोग नहीं है यह संस्कृत की शायद इससे बड़ी अध्यानता की बात कोई दूसरी नहीं हो सकती संस्कृत जनभाशा रही है चोटे लोग अनपढ़ लोग बिना विद्याले में गए लोग संस्कृत बोलते रहे हैं राजा भोज के काल में एक प्रसंग आता है कि राजा भोज एक बार अपने प्रजा का हालचाल जानने के लिए जंगल से जा रहे थे सामने से एक लकड़ारा आ रहा था उसने लकडिया काट कर अपने सिर पर रखी हुई थी पसीनों पसीन था राजा ने लकड़ारे को देखा तो तब संस्कृत में बाचीत होती थी संस्कृती जनभाशा थी तो राजा ने लकड़ारे से कहा किमते भारम बाधती क्या ये भार तुमें कर्ष्ट पहुचा रहा है लेकिन बाद शब्द जो है मिक्रो वो धातू है जो परस्माई पदी नहीं चलती आत्मने पदी चलती है संस्कृत में दो तरह की धातु में हैं परस्माई पदी चलती है बाधती बा देते बाधनते बाद शब्द जो है वो आत्मने पदी में तो लकड़ारा जवाब क्या देता है भारम नबाधती राजन यथा बाधती बाधते है कि राजा मुझे ये भार कष्ट नहीं दे रहा चितना आपके मूझ से बोला हुआ बाधती शब्द कष्ट दे रहा है क्योंक राजन यठा बाधती बाधते तो कौन कहता ये जनभाशा नहीं रही ये जनभाशा रही है लेकिन आज मैं शंकर जी से कहना चाहूं कि आपकी साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी पर एक जिम्मेदारी आई है क्योंकि आज संस्कृत केवल कर्मकांड की भाशा बन कर रहे गई कल जब विश्व के लोग आएंगे और कहेंगे कि कम्प्यूटर के लिए हमें संस्कृत के विद्वान दो हम टॉकिंग कम्प्यूटर बनाना चाहते हैं तो एक विडंबना खड़ी होगी कि जिसे संस्कृत आती है उसे कम्प्यूटर नहीं आता और जिसे कम्प्यूटर आता है उसे संस्कृत नहीं आती इसने केवल Sightation संस्कृत में पढ़कर अपने कर्तव भी की तीश्री मत कर लीजे South India Education Society का यह फर्ज बनता है यह कर्तव यह बनता है कि वो ऐसे लोग पैदा करें जो संस्कृत और कंप्यूटर दोनों के परम विद्वान बनें और उस समय जब हमारे सामने ये बोध आकर के खड़ा हो ये विशे आकर के खड़ा हो कि टॉकिंग कंप्यूटर के लिए संस्कृत के विद्वान चाहिए तो साउथ इंडिया एजुकेशन सुसाइटी कहें ये दीजिये हम देते हैं जो संस्कृत के भी ग्याता है और कंप्यूटर के भी ग्याता है क्योंकि अथा भंडार भरा पड़ा है हमारे ज्ञान का हमारे शास्त्र हमारे उपनिशा हमारे ग्रंथ और उन ग्रंथों की सोच लोगों तक पहुँची नहीं आज अभी शंकर जी अपने प्रारंभिक वक्तव्य में कह रहे थे उदार चरिता नाम वसुधः वकुटुमबकम ये संस्कृत जानने वाले की सोच है संस्कृत बोलने वाला पूरी पृत्वी को परिवार मानता है वसुधः वकुटुमबकम संस्कृत बोलने वाला पृत्वी को परिवार मानता है और अंग्रेजी बोलने वाला विश्व को बाजार मानता और ये सोच का अंतर है क्योंकि परिवार में प्यार होता है मित्रो बाजार में व्यापार होता है केवल व्यापार शुद्ध व्यापार लेकिन ये कौन बताएगा लोगों को के भारत ये संस्कृती में पूरी प्रिध्वी को पूरी वसुदा को कुतुम्ब मानने की भावना है सर्वे भवन तु सुखिना हम तो सर्वकी बात करते हैं सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्रानी पश्चन तु मा कर्षित दुद्बाग पुवेद सर्वके कल्यान की कामना किसने की है लोग अपनी अपनी बात करते है लेकिन ये है वो भारत ये संस्कृती जो सरवके कलजान की कामना करती है इसलिए बहुत जादा आवशक है कि ये ज्ञान जो छिपा पड़ा है उस्तकों में केवल इस कारण नहीं पहुँच पारा कि ऐसी भाशा में है जो भाशा मृत्प्राय होती जा रही है जो भाशा केवल मंत्रोच चार्क की भाशा बन गई है कि विवाः पद्धती करानी है जन्म मरण कराना है तो पंडी जी को बुला लो वो भी अपना आधा आशुद और आधा शुद बोल के चले जाते है क्योंकि उनको भी कोई टोकने वाला नहीं उनको भी कोई कहने वाला नहीं कि आप क्या कर रहे है इसलिए साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी पर ये जिम्मेदारी आईए आप इस काम को करें और मैंने अभी जब आप बैठे थे तो मैंने आपसे कहा था कि जो ठाइला का पुरसकार आपने मुझे दिया है मैं आपको वापिस करती हूँ आप इसी पुन्य कारे में आप उसका इस्तेमाल करें और ये काम आप जरूर करेंगे मुझे लगता है तभी मेरा यहां आना सार्थक होगा